Hello friends, welcome to Kumkum Kitchens. आज मैं बनाने जा रही हूँ bread pakora. तो चलिए शुरू करते हैं।
Subscribe कीजिए हमारे चैनल Kumkum Kitchens को इस रेड बटन को दबाकर और इस नोटिफिकेशन बेल को दबाना मत भूलिए, इससे आप हमारे लेटेस्ट वीडियो देख पाएंगे।
ये चार ब्रेड के स्लाइस, आधा कटोरी मोज़रेला चीज़,
बेसन, आधा चम्मच अजवाइन, एक चुटकी सोडा, बेकिंग सोडा। बैटर बनाने के लिए पानी का इस्तेमाल करेंगे। छः से सात उबले हुए aloo जिनको मैंने की छिलका निकाल लिया है। आधा कटोरी मैंने यहाँ मटर लिए हैं, यहाँ मैंने फ्रोज़न मटर इस्तेमाल किए हैं। तीन से चार हरी मिर्च मैंने काट लिया है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा घिस लिया है और मैंने यहाँ पर पत्ते लिए हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच सौंफ, एक चौथाई छोटी चम्मच हींग, आधा चम्मच हल्दी, राई आधी चम्मच, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, कुछ काजू मैंने यहाँ टुकड़े कर लिए हैं, ये ऑप्शनल है। और सबसे पहले एक बर्तन में बेसन ले लेंगे। इसे मैंने एक चुटकी सोडा मिक्स कर दिया है, एक चुटकी हल्दी डाल देंगे, अजवाइन डाल दिया है और नमक जो रवा हमारा है वो ऐड कर देंगे और नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे। इसको ऐसे ही मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल बैटर बनाना है, जिस इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करते हुए हम बैटर बनाएंगे। इसको अच्छे से चला लेंगे। इसको मैं इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
हमारे बैटर इस तरीके से बैटर गाढ़ा होना चाहिए। देख लीजिए, बैटर ना अधिक पतला हो ना अधिक गाढ़ा हो, इस तरीके से होना चाहिए। अब हम इसको आधा घंटे फूलने के लिए रख देते हैं, जिससे कि हमारी इसमें जो रवा हमने डाला है वो अच्छे से भीग जाएगा। अब हम गैस को ऑन करते हैं और इसको मैंने एक फ्राइंग पैन रख लिया है। इस पर लगभग एक चम्मच तेल डाल दूँगी मैं। इसमें अब हम थोड़ी सी हींग डाल देंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच मैंने यहाँ हींग डाला है। इसमें राई, सौंफ, अदरक मैंने यहाँ डाल दिया है, कड़ी पत्ता और हरी मिर्च डाल देंगे। इसको हम अच्छे से चलाएंगे। लगभग तीस सेकंड इसे हमें इस तरीके से पकाना है। अब इसमें मैंने मटर डाल दिया है। मटर को ज़्यादा नहीं चलाएंगे। काजू मिक्स कर लिया है।
अब हम इसमें aloo के टुकड़े करके डाल देंगे। ध्यान रखें कि aloo के बड़े बड़े टुकड़े ना रह जाएं, हमें इसमें aloo को बारीक करके डालना है। इस तरीके से चलाते हुए इस मिश्रण को मिक्स कर देंगे। अब इसमें मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, धनिया पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, आमचूर पाउडर डाल देंगे और गरम मसाला। इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार इस्तेमाल कीजिए। देखिए हमारा ब्रेड पकोड़े का मिश्रण तैयार हो चुका है। अब मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है। अब हम एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा चीज़ डाल दिया है। एक और स्लाइस लेंगे, इस पर भी मैंने चीज़ डाल दिया है। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चीज़ इस्तेमाल ना करना चाहें तो ना कीजिए। अब इससे मैंने जो aloo का मिश्रण हमने बनाया हुआ है, aloo का भरावन, उसको हम भर दें और इस तरीके से दूसरे वाले ब्रेड को पलटकर हम इसके ऊपर रख देंगे और इसको दबाते हुए काट लेंगे। आप इसको अपने मनचाहे आकार में काट सकते हैं। मैं इसको ट्रे पर रख देती हूँ। चलिए, हमारे ब्रेड पकौड़े बनाने की लगभग सारी तैयारियां हो चुकी हैं। हम ब्रेड को हमने भरकर काट लिया है और हमारा बैटर भी तैयार है। यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है और इस पर मैं इस तरीके से ब्रेड को डुबाकर दबा दबा के पकड़िए, इससे कि मिश्रण निकलेगा नहीं। और तेल में डाल देंगे। इसको हमें ऊपर से भी हम इसमें थोड़ा थोड़ा तेल डालते रहेंगे, जिससे कि आप पलटते वक्त चिपके ना। और इस तरीके से गोल्डन होने तक, गोल्डन कलर आने तक इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारा bread pakora बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरीके से हम सारे पकौड़े सेक लेंगे।
हमारे पकौड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसको प्लेट पर निकाल लेते हैं।
देखिए इसको काट कर देखते हैं। हमारा bread pakora बहुत ही अच्छा बना है। यदि आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस लिंक पर भी क्लिक कर सकते हैं। Thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।